Hello students, welcome back to Geometric Progression. Next example is number 42. Now this kind of example is little bit different as compared to what we have done earlier. So example आऊँछे, obtain the sum of following series up to n terms. Last term कयो छे ए आपेलू नथी, आपड़े छे sum करवानू छे ए n number of terms हुदी करानू. It means आपड़ा n जे छे, ए ए एन अज रेसे, एटले ए पर्टिकुलर इक्वेशन के हुखाई? आउसे जे माँ, कोई value नहीं होई, single value. एनी बदले आपड़े आपड़े n वाड़ा फॉर्म मामर से आंसर. आपड़े पासे first term हसे, आपड़े पासे मेभी ratio हसे, but we don't have n. किमक्या यहाँ जे sum करवानू छे, ए n terms सुधी करवानू छे. Okay, now look at this series. 1 plus 11 plus 111 plus 1111 and up to n terms. Now, we can easily obtain और we can easily analyze के अना पर आपड़े ratio अपलाई करिये, तो थाई सके छे के नहीं. Say, for example, 11 by 1 करू, तो of course 11 आवे चे. पन 111 divided by 11 करू, तो 11 नहीं आवे. Same एविरिदे, fourth term divided by third term करू छू, तो पन 11 नथी आवे. It means, अया ratio common नथी आवे. So, we cannot say this is geometric progression. Okay, no problem. अबने try करिये कि आवे arithmetic progression छे. तो 11 minus 1 करिये, तो 10 आवे जोई है. Okay, 10. तो 111 माथी 11 subtract करिये, तो 100 आवे चे. It means 10 आवता नथी. So, again, we cannot say के भया arithmetic progression छे. तो घणी वकत अमुक सीरीज, एवे जोटे create करेली होई छे. के, you cannot say arithmetic छे और geometric छे. तो एवा टाइमें, आपड़े ए सीरीज में, एवा फॉर्म माँ अप्टेन करवानी होई छे. अथो एवा फॉर्म मां convert करवानी होई छे. के, जे माँ थी, आपड़े इधर एने geometric progression मां फॉर्म करी सकी और एने arithmetic मां करी सकी. Now, आपड़े सु करिये छे, आ सीरीज या थी आरे, हुँ नाइन्थी multiply करूछू, और नाइन्थी divide करूछू. एवा एटले, किमके next step लेजवा मांटे, आपड़े मल्टिप्लिकेशन नी जरूर पड़े छे, अथो तो division नी जरूर पड़े छे. तो जे वस्तु करता होई, एनू opposite करूँ पड़े, किमके जे सीरीज चे छे, एनू meaning as it is रे वो जोई. So, dividing and multiplying the above series or sequence by 9, आउपर नुचे एपड़े equation करिये छे, एने आपड़े 9 थी multiply करिये छे, और 9 थी divide करिये छे. So, हुँए उलखो चुँ, again, 1 plus 11 plus 111 plus 4 times 1 plus up to up to n times. Okay, हवे आपड़े आने 9 थी multiply करिये छुँ, और 9 थी divide करिये छुँ. It means 9 थी multiply करवानू छे, एटला जेटली पण वस्तु छे, एने वेला हुँँ 1 upon 9 थी divide करना कुछु, और बारेले एला उचु एने. अंदर नी जेटली पण वेल्यू छे, एने वुँ 9 थी multiply करूँ दो 1 into 9, 9, 11 to 9, 99, then 999, then 9099, okay, up to, up to, up to, n terms. Okay, आविट दे n terms हुदी लखिये जी, आपड़े यहां के लखवानू नथी. 9n नहीं आवे, पड़, n terms छे, nth term कई छे, एथा आपड़ने खबर अज नथी, किमक्या 9, 9 छे, किटली इवखत आव से, we don't know. Okay, now, can we write 9, आविट दे लखिये सकू, 10 minus 1, that is 9, 99 ने लखवा माटे हू, 100 minus 1 लखिये सकू, 999 ने 1000 minus 1 लखिये सकू, आने हावे, लास्ट करी लखिये, 10,000 minus 1 करू, प्लस, आवो तो, n terms तो दी छे, see, what I am going to do is, 9 नी बदले 10 minus 1, एले 9 थाई, 99 एले 100 minus 1 थाई, 999, 1000 माथी 1 सब्ट्रेक करो, 999, 10,000 माथी 1 सब्ट्रेक करी है, आवो n times करवानूँचे, n terms तो हवे, मुँ एवो लखो, 1 upon 9, हवे, आव 1 चेने, एमाने बदी टर्म माँ सब्ट्रेक थाता देखाईजे, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, अगर पन बद्धा माथी minus 1 सब्ट्रेक थासे, तो हूँ एम एक काम करूँचे, एटला plus वाडा चे बदा ने कलेक करलाूँच, तो हूँ खेक, 10, पच्छी, plus 100, plus 1000, plus 10,000, plus, plus, up to n terms, I don't know, what is the end term, हवे हूँ हुँ वन ने בעले कारू निखतों दर ही अगवारब निखम उते हैं वो को ऐ हं दो द आ हीव डिस सब्सक्रणा र केना बैंस अनर स therms जों सब्सक्क्रत निखकर वा र हाक न Спस्क्राना न माइनस लखे लाजे तो होवे हूँ जो ब्रेकेट ओपन करूँ तो माइनस बदाने लागू पड़े यह लो अटोमेटिकली बदा माइनस थी जैसे नाँ इफ वी एनलाईज दिस सीरीज देन वी कें से कि इट में भी पॉसिबल के आँ जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन होई सके लाइक 100 डिवाइड बेट पर 10, 10, 1000 डिवाइड बाई 100, 10, 10,000 डिवाइड बाई 1000, 10 तो दरेके दरेक टाम ने प्रिसीडन टाम साथे नो रेशियो आर, 10 आवे चे, कॉंस्टिंट चे तो आपने हूँ कही सकिये के आँ आख्याखी सीरीज छे यहने भले n टम्स उधी एडिशन करवानी छे पण आपने खबर पड़ी कहीं कि आ जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन छे आप 1 नो सू कर सू, तो 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 गेटली टाइमस छे, n टाइमस छे, तो हूँ हम कही सकू, 1 इन्टो n, 1 ने गेटली वख़त मल्टिप्लाई करवाना, एड करवाना, n टाइमस, ओके, तो आवे हूँ नेक्स्ट मा लखू 1 upon 9, right? Now this is our 10 plus 100 plus 1000 plus 10,000, okay, enough. Up to n terms. minus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 1 n times it means this is nothing but n into 1 और we can say n हवे we have the series which is in geometric progression so we can say a is equal to 10 we can say ratio is equal to 100 by 10 that is equal to 10 n, n तो n अच्छे कई टम सुदी की दूचे तो इतो n टम सुदी की दूचे तो that is equal to n now which kind of equation we are using for sum of n terms of geometric progression that depends on your r r छे a1 थी मोटा छे it means sn is equal to a into r2 n minus 1 divided by r minus 1 so हूँ या लखू 1 upon n आ एक्वेशन प्रमाणे अपड़ा j a छे a 10 छे r नी n पावर r अर अटले के 10 10 नी केटली पावर of course n अपणी पास n न थी minus 1 divided by r नी n पावर sorry r minus 1 r 10 छे divided by sorry 10 minus 1 that is 9 done this is what sum of n terms of the given series okay you can also verify this equation answer sorry this answer with your book okay maybe possible के आया 9 into 9 20 नीचे 81 करी सकाई छे so we can okay one thing is remaining minus 1 okay minus n sorry this is minus n अने as it is पड़ मुखी सकाई छे जो आपड़े बनने नो base equal करो होई तो आपड़े विरिदे पड़ करी सकीए so this is your final answer